नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pulmonary hypertension के बारे में। इसको शॉर्ट में PAH ऐसे भी बोला जाता है। तो pulmonary hypertension क्या होता है, किस पेशेंट में हो सकता है, इसके साइंस और सिम्टम्स क्या होते हैं, इसको किस तरह से डायग्नोस करते हैं और इसका इलाज किस तरह से होता है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। हमारे शरीर के अंदर होने वाली एक ऐसी बीमारी जिसके वजह से उस पेशेंट का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और इस तरह से बढ़ता है कि उस पेशेंट के फेफड़ों के अंदर जो ब्लड वेसल, जो आर्टरीज़ है, उनका काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है, उनको काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट होता है। इसके साथ साथ हमारे दिल की जो दाहिनी बाजू या फिर जो राइट साइड होती है उसको भी काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ता है। तो इस तरह से जो ब्लड प्रेशर है जो right side of the heart को अफेक्ट करता है और लंग्स के अंदर जो ब्लड वेसल्स है उनको बुरी तरह से अफेक्ट करता है। इस तरह के ब्लड प्रेशर को हम pulmonary hypertension या फिर PAH ऐसे बोलते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि pulmonary hypertension किन कारणों की वजह से होता है। इसके बारे में म्यूटेशंस की वजह से या फिर जीन्स में होने वाले चेंजेस की वजह से भी किसी भी व्यक्ति में pulmonary hypertension हो सकता है। इसके बाद दिल की कोई पैदाइशी बीमारी होना, इसके साथ कुछ पर्टिकुलर मेडिकेशंस का काफ़ी लंबे समय तक इस्तेमाल करना, एचआईवी का इन्फेक्शन होना या फिर लीवर की लंबे समय से कोई बीमारी होना और कनेक्टिव टिश्यू की कोई बीमारी होना, ये कुछ कारण हैं जिनके वजह से उस पेशेंट में pulmonary hypertension ये बीमारी हो सकती है। इसके बाद हम बात करेंगे pulmonary hypertension इस बीमारी के लक्षण या फिर साइंस और सिम्टम्स के बारे में। सबसे पहली बात तो उस पेशेंट को pulmonary hypertension की वजह से सीने में दर्द हो सकता है, पाल्पिटेशंस हो सकते हैं। पाल्पिटेशन मतलब कि वो पेशेंट अपने खुद की दिल की धड़कन महसूस कर सकता है, इसको पाल्पिटेशन ऐसे बोलते हैं। पेशेंट को बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होना, पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ होना या फिर सांस फूलना, ये कुछ महत्वपूर्ण लक्षण हैं जो कि pulmonary hypertension के पेशेंट में देखे जाते हैं। इसके साथ साथ चक्कर आना, बहुत ज़्यादा थकावट महसूस होना, पेशेंट के पैरों के ऊपर सूजन आना और पेशेंट के स्किन और जो ओठ होते हैं, जो लिप्स होते हैं, उनके ऊपर काफ़ी थोड़ी बहुत मात्रा में ब्लूइशनेस दिखाई देना, ये भी लक्षण उस पेशेंट pulmonary hypertension की वजह से देखे जाते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे pulmonary hypertension के डायग्नोसिस के बारे में। सबसे पहली बात तो pulmonary hypertension को डायग्नोस करने के लिए हम ब्लड टेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि सीबीसी हो गया। इसके साथ साथ हम उस पेशेंट में ईसीजी कर सकते हैं। ईसीजी के साथ साथ उस पेशेंट में चेस्ट एक्सरे भी किया जा सकता है। इसके बाद उस पेशेंट में टू डी इको कर सकते हैं। टू डी इको के साथ साथ उस पेशेंट में M R I scan, C T scan, इस तरह की चीज़ें भी की जा सकती है। और राइट हार्ट कैथेटराइजेशन और पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट, ये भी टेस्ट हम कर सकते हैं। इसके बाद स्लीप स्टडी करना, वेंटिलेशन परफ्यूजन स्कैन करना, ओपन लंग बायोप्सी करना और जेनेटिक टेस्टिंग करना, ये कुछ डायग्नोस्टिक टूल्स हैं जिनका इस्तेमाल करके हम उस पेशेंट में pulmonary hypertension को डायग्नोस कर सकते हैं। फाइनली अब हम बात करेंगे pulmonary hypertension के ट्रीटमेंट या फिर इलाज के बारे में। सबसे पहली बात कि हम उस पेशेंट में pulmonary hypertension को ट्रीट करने के लिए कुछ वैसोडायलेटर्स दे सकते हैं, जैसे कि इपोप्रोस्टेनॉल। इसके बाद कुछ ग्वानालेज साइक्लेज स्टिमुलेटर्स भी दे सकते हैं, जैसे कि रायोसिगट और इसके साथ साथ ब्लड के फ्लो को बढ़ाने वाली दवाई भी दे सकते हैं, जैसे कि सिल्डेनाफिल, तो ये भी दवाई दी जा सकती है। इसके बाद एम्लोडिपिन जैसे कुछ कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स को भी हाई डोज में दिया जाता है। इसके साथ साथ हम उस पेशेंट में ब्लड थिनर्स के अंदर वारफेरिन दे सकते हैं। इसके बाद हम उस पेशेंट में डिगॉक्सिन भी दे सकते हैं और डाययूरेटिक्स जैसे कि फ्रूसेमाइड या फिर इंजेक्शन लैसिक्स, इस तरह के मेडिकेशंस भी दे सकते हैं। कुछ रिफ्रैक्टरी केसेस में जहाँ पर उस पेशेंट को कुछ भी आराम नहीं हो रहा है, मेडिसिनल ट्रीटमेंट से उस पेशेंट को कुछ भी मतलब तकलीफ में राहत नहीं मिल रही है, तो फिर उस पेशेंट में हम सर्जरी भी कर सकते हैं। यहाँ पर दो तरह की सर्जरी की जाती है। सबसे पहले तो हम एट्रियल सेप्टोस्टोमी कर सकते हैं और दूसरा ऑप्शन होता है लंग ट्रांसप्लांट का। तो कौन से पेशेंट में कौन सी सर्जरी करनी चाहिए ये इस बात पे डिपेंड करता है कि पेशेंट को क्या साइंस और सिम्टम्स आ रहे हैं, कब से आ रहे हैं, उनकी सीवियरिटी कितनी है और मेडिसिन की जो हम ट्रीटमेंट उस पेशेंट को दे रहे हैं उससे उस पेशेंट में कितनी राहत मिल रही है। इन सब चीज़ों को देख करके ये फिर बात को डिसाइड किया जाता है कि इसमें से कौन सी सर्जरी उस पेशेंट में करनी चाहिए। तो this was in short about the pulmonary hypertension. Thanks for watching this video till then. Thank you very much.